नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17, 18 और 19 फरवरी तुला राशिफल के बारे में कि दोस्तों यह तीन दिनों में आप कैसे एक महत्वपूर्ण कार्य करने वाले हैं जिससे आपको खुशियों में फूलों की बरसात होने वाले हैं। आपके घर में सभी परिवार आपको मिठाई खिलाने वाले हैं। दोस्तों, आपके परिवार ही नहीं, आपके सभी संगे संबंधियों भी आपको वाहवाही करेंगे। दोस्तों, आप दिन दुगुनी और रात चौगुनी तरक्की करने जैसी तरक्की करेंगे। या किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसे रहेंगे, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, आपकी भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं कि यह तीन दिनों में आपका कैसे चमत्कारी दिन रहेगा, कैसे तरक्की पे तरक्की करते जाएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति के बारे में। दोस्तों, चाणक्य नीति के अनुसार यदि पत्नी निराश है या परेशान है तो पत्नी को जिम्मेदारी है कि वह अपने पति को संभाले। पति यदि उससे प्रेम की मांग करे तो पत्नी को उस पर बेहिचक प्यार लुटाना चाहिए, वरना पति बाहर सहारा तलाश कर सकता है। पत्नी को चाहिए कि वह अपने पति को हर खुशी दे। पत्नी का यह अधिकार भी है और कर्तव्य भी है कि वह अपने पति को हमेशा प्यार दे। इस मामले में उसे निराश न करे, ना इनकार करे। इससे उनका दाम्पत्य जीवन हमेशा खुशियों से भरा रहता है और हमेशा उनके बीच प्यार बढ़ता है। दोस्तों, यह तीन दिनों में आपके समय बहुत ही अनुकूल होने वाले हैं। आप भगवान शनिदेव और भोलेनाथ की कृपा से कोई भी काम करेंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। दोस्तों, आपके तीन दिनों में रिस्क लेने की प्रवृत्ति बहुत ही ज़्यादा होने वाले हैं और यही आपके दौरान आपको बहुत ही फायदा देने वाले हैं। बच्चों को अपनी भी पढ़ाई की तरफ से कोई उपलब्धि हासिल करने वाले हैं। दोस्तों, आप दूसरे के चिकनी चुपड़ी बातों में न आए, नहीं तो आप गलत रास्ते पर चल सकते हैं। दोस्तों, बेहतर होगा कि उससे मेलजोल ज़्यादा न करें, इससे आपको फायदा होने वाले हैं। अपने आप से ही मतलब रखें। दोस्तों, व्यवसाय में किसी पॉलिसी में निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो ये समय बहुत ही अनुकूल है। बच्चों को आपके मार्गदर्शन में कोई विशेष सफलता हासिल हो सकती है। परिवार के साथ मनोरंजन और स्वास्थ्य संबंधी गतिविधियों में भी समय व्यतीत होगा। दोस्तों, कार्य क्षेत्र पर कर्मचारियों और स्टाफ के बीच सामंजस्य रहेगा। व्यावसायिक पार्टियों के साथ संबंधों को और मजबूत करने की कोशिश करें, ये संबंध भविष्य में फायदेमंद साबित होंगे। नौकरी में किसी नए प्रोजेक्ट पर काम करने का अनुमान बेहतर होगा। वहीं पति पत्नी के बीच मधुर संबंध रहेंगे, परंतु घर में अधिक हस्तक्षेप तथा रोक टोक करना सदस्यों को नाराज कर सकता है।
आपके स्वास्थ्य ठीक रहेंगे। पालतू जानवरों के साथ छेड़छाड़ न करें, वरना आप दिक्कत में पड़ सकते हैं। दोस्तों, आपके तीन दिनों में गृहस्थी अनुकूल रहने वाले हैं। आप अपने अंदर भरपूर ऊर्जा और सुकून महसूस करेंगे। अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित बनाकर रखने के लिए कुछ प्लानिंग करेंगे और उसमें कामयाब भी रहेंगे। किसी अनुभवी व्यक्ति का मार्गदर्शन भी मिलेगा। दोस्तों, अपने नजदीकी मित्रों तथा संपर्क सूत्रों के साथ संबंधों और अधिक बेहतर बनाने की कोशिश करें, परंतु दूसरों की बातों में ध्यान देने की अपेक्षा अपनी कार्य क्षमता व आत्मबल पर विश्वास रखकर आगे बढ़ें। किसी संबंधी की समस्या में आपको उसकी सहायता भी करनी पड़ सकती है। दोस्तों, व्यवसाय में कार्यस्थल पर कर्मचारियों के साथ उचित तालमेल रखने के लिए व्यवसायिक काम होते जाएंगे और आपका प्रभुत्व बना रहेगा। इस समय मार्केटिंग संबंधी कार्य पर भी ध्यान दें। दोस्तों, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट संभाल कर रखें, इसकी जरूरत पड़ सकती है। मित्रों के साथ गेट टुगेदर और मेल मिलाप संबंधी प्रोग्राम बनेंगे। घर के सदस्यों में भी आपसे तालमेल प्रेमपूर्ण बना रहेगा। वर्तमान वातावरण से अपना बचाव रखें। आपका इम्यून सिस्टम मजबूत करने के लिए भरपूर प्रयास करेंगे। अपना इम्यून सिस्टम मजबूत रखने के लिए भरपूर प्रयास करें। दोस्तों, यह तीन दिनों में आपके घर परिवार में खुशियां ही खुशियां रहेंगे। आज दिन का अधिकतर समय परिवारजनों के साथ व्यतीत करने से सुकून और खुशी मिलेंगे। वारिस लोगों के अनुभवों को जरूर आत्मसात करें। विद्यार्थी वर्ग अपनी पढ़ाई को लेकर पूरी तरह गंभीर रहेंगे। परिवारजनों के साथ कोई धार्मिक अनुष्ठान संबंधी प्रोग्राम भी बन सकता है। दोस्तों, दूसरे दिन दोपहर बाद परिस्थितियां कुछ प्रतिकूल रहेगी, इसके लिए धैर्य बनाकर रखना ही उचित है। व्यर्थ के खर्चे पर रोक लगाना जरूरी है, वरना मुसीबत में पड़ सकते हैं। युवाओं को मौज मस्ती की अपेक्षा अपने करियर और भविष्य संबंधी योजनाओं पर ध्यान देने की जरूरत है। युवाओं को मौज मस्ती की अपेक्षा अपने करियर और भविष्य संबंधी योजनाओं पर ध्यान देने की जरूरत है। दोस्तों, देखा जाए कि तीन दिनों के अंदर में ही आपके व्यवसाय नजरिए से इस समय अच्छा चल रहा है। इस समय भविष्य संबंधी योजनाओं को मूर्त रूप से देने की भी कोशिश कामयाब रहेगी, लेकिन साथ ही ज़्यादा कोशिश और मेहनत की भी स्थिति बनी रहेगी। कोर्ट के संबंधी मामलों में ज़्यादा न उलझें, वरना आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। और पति पत्नी के बीच मधुरता भरे संबंध रहेंगे। घर के सदस्यों के साथ मौज मस्ती तथा मनोरंजन में भी समय व्यतीत होगा। दोस्तों, आपने अभी हाल फिलहाल में ही अपने जीवन में कुछ बड़े परिवर्तन किए हैं और अब उनका असर दिखाई देना आपको शुरू हो जाएगा। आप इस दौरान शायद आप कोई प्रतियोगिता जीतें या कोई पहले से अच्छा परिवर्तन करें। उनके बदलाव से आप इसके दौरान अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे और दिखेंगे। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि यह समय प्यार और रोमांटिक अपने जीवन को लेकर गंभीर होने के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। आपको यह महसूस हो जाएगा कि अब आपको सिर्फ फ्लैट करने में कोई रुचि नहीं रहेगा। दोस्तों, आप अपने भविष्य पर इन संबंधों के पड़ने वाले प्रभाव के बारे में भी सोचना शुरू करेंगे और लंबे समय के संबंध बनाने की दिशा में पहला कदम भी आप उठा सकते हैं। दोस्तों, बता दें कि आप बिजनेस और व्यापार करते हैं तो आपको यह इस बात का आभास भी नहीं है कि आपके सहकर्मियों को, आपके कर्मचारियों को कितनी चिंताओं और तनाव से गुजरना पड़ रहा है। अपने समय के बचाने के लिए उनकी चिंता को समझना आपके लिए इस दौरान ज़्यादा जरूरी होगा। दोस्तों, यह तीन दिनों में आपके जीवन में एक नई ऊर्जा का इस दौरान प्रवेश होगा। आपको अचानक ही यह लगने लगेगा कि जीवन में परिवार तथा करियर में संतुलित बनाना काफ़ी आसान हो गया है। आपकी सारी हिचकिचाहट अब साथ दूर हो जाएंगे और आपके सब कामों में नया आत्मविश्वास दिखाई देगा। आप घर या कार्यस्थल पर किसी करीबी की असमंजस की भावना को भी इस दौरान दूर कर पाएंगे। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि इस दौरान आप खुद को ऐसे आदमी की वजह से गुस्से में अनियंत्रित पाएंगे जो बिना बात आपकी सब चीज़ों में टांग अड़ाता रहता है। इससे आप बेहोश भी हो सकते हैं, इसलिए आप अपना ध्यान रखें और ऐसे व्यक्ति से आप दूर रहें। साथ ही साथ सुबह जल्दी उठकर आप मेडिटेशन और मेडिटेशन और योग भी कर सकते हैं। आप इससे उतावला भी होंगे और आत्मविश्वास बढ़ेगा। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि यह दिन अपने नए संबंधों को ले जाने के लिए एकदम परफेक्ट है। अगर आप पहले से किसी के साथ संबंध में हैं तो इस दौरान अंतिम रूप से मोहर लगा सकते हैं। यहाँ तक कि आप परिवार के शुरू करने के बारे में भी सोच सकते हैं। दोस्तों, पिछले कुछ समय में जो उधार दिए हुए थे आज वह मिलने की संभावना है। आज आप एक ऐसे व्यक्ति से भी मिल सकते हैं जिसे आप पहले से जानते हो और आपकी वो काफ़ी हद तक आपके भविष्य में आय को बढ़ाने में मदद कर सकता है और वह यहाँ तक कि ये व्यक्ति आपको अच्छे आय वाली नौकरी दिलाने में भी मदद कर सकते हैं, जिसके चलते आपके करियर में भी बदलाव ला सकता है। दोस्तों, इस दौरान आप सभी कामों को करने में सक्षम रहेंगे। आपके कोई दबे हुए बात उजागर हो सकते हैं। इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, मान सम्मान भी बढ़ेगा। दोस्तों, कभी-कभी आपका उत्तेजित हो जाना और जल्दबाजी वाला स्वभाव भी आपको परेशानी का कारण बन सकता है। अपनी आप इस स्वभाव पर नियंत्रण जरूर रखें। बात कर लेते हैं व्यवसाय की। दोस्तों, व्यवसायिक स्थल पर अपनी उपस्थिति रखना अनिवार्य है। ध्यान रखें कि कोई करीबी व्यक्ति कर्मचारियों के बीच कुछ गलतफहमी उत्पन्न कर सकता है। पिता समान व्यक्ति का सहयोग व सलाह आपके लिए लाभदायक रहेगी। दोस्तों, मैं बात कर रहे थे लव लाइफ की। पारिवारिक वातावरण सुखद बना रहेगा। प्रेम संबंध में मधुरता बनाए रखने के लिए एक दूसरे की भावना को सम्मान करना जरूरी है।
आपके स्वास्थ्य के बारे में खांसी, जुकाम और बुखार की समस्या बढ़ सकती है। वर्तमान मौसम के बदलाव से अपना बचाव अवश्य करें। दोस्तों वही बात कर रहे हैं उपाय के बारे में। दोस्तों आप यह तीन दिनों में कोई चमत्कारी या तरक्की करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए एक आसान सा उपाय है। आप आज नंदी बाबा को रोटी में गुड़ मिला के खिलाएं, आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे, जिससे आपके बिगड़ते बिगड़ते काम भी बन जाएंगे। दोस्तों आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है।